सामान्य। मेष एक उग्र राशि है जो स्वभाव से पुरुष है और इसके अधिपति ग्रह मंगल है। उग्र ग्रह मंगल के स्वामित्व वाली राशि होने के कारण मेष उग्र राशि है। जिन जातकों का जन्म मेष राशि के तहत हुआ है, वे लोग आक्रामक, कुशल और अनुशासित होते हैं, जबकि इनमें से कुछ जातक दयावान और कोमल हृदय के होते हैं। ऐसे में ये लोग दूसरे लोगों का दुख नहीं देख पाते हैं और उनकी मदद को तत्पर रहते हैं। ये अपनी भावनाओं को बेझिझक होकर दूसरे के सामने रखते हैं। मेष राशि वाले साहसिक फैसले भी जल्दी से ले लेते हैं और ऐसे में कभी-कभी इनके निर्णय गलत साबित हो जाते हैं। जो काम इन लोगों को सौंपे जाते हैं, वे इन्हें तुरंत खत्म करने की चाह रखते हैं। इस महीने के दौरान कार्यों से मिलने वाले परिणाम मध्यम रहने की आशंका है, क्योंकि छाया ग्रह राहु केतु अनुकूल स्थिति में नहीं होंगे जो आपके पहले एवं सातवें भाव में स्थित होंगे। नवंबर में बृहस्पति के पहले भाव में होने से मेष राशि के जातकों को मध्यम गति से परिणाम मिल सकते हैं। शनि महाराज 4 नवंबर 2023 तक कुंभ राशि में दसवें और ग्यारहवें भाव के स्वामी के रूप में ग्यारहवें भाव में वक्री अवस्था में विराजमान होंगे। बृहस्पति नौवें और बारहवें भाव के स्वामी के रूप में आपके पहले भाव में स्थित है। वहीं शुक्र दूसरे और सातवें भाव का स्वामी है, जो 2 अक्टूबर 2023 से आपके पांचवें भाव में बैठा है। बुध आपके छठे भाव के स्वामी हैं और इस महीने के दौरान ये आपके छठे और सातवें भाव में मौजूद है। बुध आपके दूसरे और सातवें भाव के स्वामी है, जो 3 नवंबर से 30 नवंबर 2023 तक स्थित है। नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार मंगल मेष राशि का स्वामी है और ऊर्जा का कारक ग्रह भी है, जो 3 अक्टूबर 2023 से आपके सातवें भाव में स्थित है और 16 नवंबर 2023 से आपके आठवें भाव में मौजूद है। ऐसे में जातकों को करियर, स्वास्थ्य और रिलेशनशिप के क्षेत्र में मिलेजुले परिणाम मिल सकते हैं। विशेष ग्रहों की स्थिति के चलते इन राशि के जातकों को करियर से मिलने वाली संतुष्टि मध्यम रह सकती है। साथ ही कार्यक्षेत्र पर मेहनत के बावजूद भी सराहना न मिलने की आशंका है, जो आपकी चिंता का कारण बने सकता है। इसके अलावा काम में देरी होने की संभावना है। नवंबर के लिए जो लक्ष्य इन जातकों ने अपने लिए निर्धारित किए हैं, संभव है कि वे इस दौरान पूरे न हो पाएं।
ऐसे में आपको योजना बनाकर आगे बढ़ने की आवश्यकता होगी। इन जातकों से काम में कोई गलती होने की भी आशंका है, जो आपके विकास को प्रभावित कर सकती है। मेष राशि वालों को टारगेट पूरा करने में समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इस महीने इन जातकों की आर्थिक स्थिति में सुधार आ सकता है और खर्चे भी मध्यम गति से होंगे, लेकिन फिर भी आपको पैसों को योजना बनाकर आगे बढ़ना होगा। इस राशि के जातक अपने परिवार पर अकारण ही पैसा खर्च करते नजर आ सकते हैं। ये लोग प्रकृति को लेकर सजग हो सकते हैं या इसे लेकर कोई ठोस कदम उठाने पर विचार कर सकते हैं। इसके अलावा वे अपने बच्चों के विकास पर भी काफी ध्यान देंगे। नवंबर का महीना आपके जीवन के विभिन्न पहलुओं जैसे करियर, परिवार, प्रेम और स्वास्थ्य आदि के लिए कैसा रहने वाला है, यह जानने के लिए नवंबर मासिक राशिफल 2023 को विस्तार से पढ़ें। कार्यक्षेत्र। नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार इस राशि के जातकों को करियर के क्षेत्र में ठीक-ठाक परिणाम मिल सकते हैं, क्योंकि राशि स्वामी मंगल सातवें भाव में अनुकूल स्थिति में है और इनकी दृष्टि आपके पहले भाव में है। साथ ही शनि अपनी ही राशि में विराजमान है। जैसे कि शनि स्वयं की राशि में है और इसके परिणामस्वरूप ये लोग अच्छा विकास हासिल करेंगे, लेकिन इन्हें सफलता प्राप्त करने के लिए थोड़ा इंतजार करना होगा। इस महीने के दौरान शनि वक्री अवस्था में है, इसलिए करियर के क्षेत्र में प्रगति नहीं मिलने की संभावना है। आपके सातवें भाव में राशि के स्वामी मंगल की स्थिति अनुकूल है, जो नौकरी में जातकों को सफलता प्रदान करेंगे। इस राशि के कुछ जातकों को करियर के सिलसिले में विदेश जाने का मौका मिल सकता है और ये यात्रा आपके लिए फलदायी हो सकती है। हालांकि राहु पहले भाव में नौवें और बारहवें भाव के स्वामी बृहस्पति के साथ स्थित है। ऐसे में इन जातकों को विदेश में नौकरी का अवसर मिल सकता है। बृहस्पति की इस स्थिति के चलते आपके विदेश जाने के प्रबल योग बन रहे हैं। साथ ही इस समय भाग्य भी इनका साथ देगा। अक्टूबर 2023 के अंत में हुए राहु केतु के गोचर के परिणामस्वरूप करियर, वित्त और नौकरी के संबंध में मिलेजुले परिणाम देखने को मिल सकते हैं। इस अवधि के दौरान जातकों को नौकरी के कई अवसर भी प्राप्त हो सकते हैं। राशि स्वामी के रूप में मंगल आपके सातवें भाव में बैठा है, जो आपको करियर में वृद्धि प्रदान करेगा और ये अवसर आपको विदेश से मिलने की संभावना है। यह नौकरी इन जातकों को संतुष्टि देने के साथ-साथ अच्छा रिटर्न भी देगी।
इस राशि के जिन जातकों का अपना व्यापार है, वे लोग इस समय किसी नए काम की शुरुआत कर सकते हैं, साथ ही अच्छा मुनाफा भी कमाएंगे। ये लोग अपने प्रतिद्वंदियों को टक्कर देने में सक्षम होंगे। आर्थिक नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार संभावना है कि मेष राशि के जातक इस माह ज्यादा पैसा कमाने में सक्षम न हो, लेकिन जितना भी धन वह कमाएंगे वे कम भी नहीं होगा। ऐसा इसलिए होगा क्योंकि 30 नवंबर तक शुक्र दूसरे भाव के स्वामी के रूप में आपके छठे भाव में मौजूद होगा और उसके बाद ये आपके सातवें भाव में विराजमान होगा। शुक्र के छठे और सातवें भाव में बैठे होने के कारण इस महीने जातकों को धन से जुड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। इन समस्याओं की वजह से कर्ज होने की आशंका है और इस कर्ज से मुक्ति पाने के लिए जातक लोन लेने का फैसला कर सकते हैं। साथ ही जातकों को कर्ज के साथ-साथ कर्ज में बढ़ोतरी की समस्या से भी जूझना पड़ सकता है। राहु और बृहस्पति के आपके पहले भाव में उपस्थित होने के कारण ऊपर बताई गई स्थिति संभव हो सकती है। यदि बृहस्पति और राहु पांचवें भाव में स्थित रहें तो आपके खर्चे आसमान छू सकते हैं। शनि की ग्यारहवें भाव में मौजूदगी होने से ये जातक पैसा कमाने और भविष्य के लिए धन की बचत करने में सक्षम होंगे। वक्री शनि के ग्यारहवें भाव में होने के कारण आप सामान्य गति से धन कमाएंगे। जातकों को अपना धन बेहद संभाल कर रखने की सलाह दी जाती है, क्योंकि संभव है कि किसी यात्रा के दौरान आपसे पैसा गुम हो जाए। जिन जातकों का अपना व्यापार है, उन्हें औसत से ज्यादा कमाई हो सकती है। जैसा कि राहु और केतु की दृष्टि आपके सातवें भाव पर होगी और बृहस्पति पहले भाव में बैठा होगा। इसके परिणामस्वरूप जातकों को प्रतिस्पर्धियों से कड़ी टक्कर मिल सकती है। ऊपर बताई गई ग्रहों की विशेष दशा के चलते ये लोग ज्यादा मुनाफा नहीं कमा सकेंगे। साथ ही प्रतिद्वंदी आपके लिए समस्याएं पैदा कर सकते हैं। स्वास्थ्य। नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार मेष राशि के तहत जन्मे लोगों को अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखने की जरूरत होगी। छाया ग्रह राहु और केतु क्रमशः पांचवें और ग्यारहवें भाव में तथा बृहस्पति आपके पहले भाव में स्थित है। इस भाव में केतु की स्थिति लोगों को साहस प्रदान करेगी। चंद्र राशि के पांचवें भाव पर बृहस्पति की दृष्टि जातकों को बेहतर स्वास्थ्य बनाए रखने में सक्षम बनाएगी, लेकिन राहु की बारहवें भाव में मौजूदगी से इन जातकों में असुरक्षा की भावना आ सकती है। छठे भाव के स्वामी के रूप में बुध आपके छठे भाव में विराजमान होंगे और ऐसे में आपका स्वास्थ्य बेहतर बना रहेगा। लेकिन 19 अक्टूबर 2023 से बुध आपके सातवें भाव में स्थित होंगे। इसके परिणामस्वरूप जातक पार्टनर पर दिल खोलकर पैसा खर्च करते हुए नजर आएंगे। हालांकि नौवें भाव के स्वामी के रूप में बृहस्पति आपके पहले भाव में मौजूद होंगे और इन पर अन्य ग्रहों की दृष्टि पड़ रही होगी। इसके फलस्वरूप जातकों को किसी बड़ी स्वास्थ्य समस्या का सामना नहीं करना पड़ेगा। प्रेम व वैवाहिक नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार जो जातक किसी को प्रेम करते हैं उनके लिए नवंबर का महीना उत्साहजनक और प्रेरणा से भरा रहेगा। जातक पार्टनर के साथ मधुर संबंध बनाए रखने में सक्षम होंगे। साथ ही ये लोग अपने मन की बात साथी के साथ शेयर करेंगे, जिससे आपका और मजबूत होगा। इस राशि के जो जातक शादी करना चाहते हैं वे इस समय ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि महीने के अंत में शुक्र की सातवें भाव में मौजूदगी से विवाह के योग बन रहे हैं। जो लोग किसी से प्रेम करते हैं उनके लिए ये महीना फलदायी रह सकता है, क्योंकि इस दौरान आप रिश्ते में प्रेम बढ़ाने में सक्षम होंगे। ऐसे में आपका रिश्ता शादी में बदल सकता है। पारिवारिक नवंबर मासिक राशिफल 2023 के अनुसार मेष राशि का पारिवारिक जीवन थोड़ा उतार चढ़ाव से भरा रहने की आशंका है, क्योंकि राहु आपके बारहवें और केतु आपके छठे भाव में स्थित होगा। ये छाया ग्रह इन जातकों के पारिवारिक जीवन में सदस्यों के बीच समस्याएं उत्पन्न कर सकता है। इसके अलावा संपत्ति से जुड़े विवाद परिवार में लंबे समय तक चल सकते हैं, जिसकी वजह से घर परिवार से खुशियां नदारद रह सकती है। साथ ही इस महीने के दौरान शुक्र की छठे और सातवें भाव में मौजूदगी मिश्रित परिणाम दे सकती है। परिवार में मतभेद भी देखने को मिल सकते हैं और ऐसे में अहंकार की वजह से घर परिवार में समस्याएं पैदा होने की आशंका है। परिवार के सदस्य अत्यधिक भावुक रहेंगे और इसके परिणामस्वरूप परिवार में संवेदनशील मुद्दे सिर उठा सकते हैं, जिसके चलते सदस्यों के बीच मतभेद हो सकते हैं। उपाय: मंगलवार के दिन राहु केतु के लिए हवन यज्ञ करें। शनिवार के दिन हनुमान जी के लिए यज्ञ हवन करें। शनिवार के दिन सत्रह बार मंदाय नमः का जाप करें। यह राशिफल आपकी चंद्र राशि पर आधारित है।